Welcome to lesson number 4 कल मैंने आपको जो वीडियो भेजी थी उसमें मैंने आपसे बात किया था कि successful facebook ad के लिए क्या क्या component होने जरूरी है ठीक है उन components में एक component था funnel ठीक है तो आज मैं आपसे बात करूँगा about funnels हम जानेंगे कि आप funnels का कैसे use कर सकते हो अपने business को grow करने के लिए ठीक है so funnel होता क्या है आप इसको simple तरीके से समझो आपने गन्ने का juice जो होता है वो देखा होगा अब गन्ने का juice होता क्या है तो say यह है machine इसमें कुछ गन्ने डलते है then यहाँ से juice आता है और जो भी गंदगी होती है वो machine बायर कर देती है और juice जो है वो क्या होता है आप यूज करते हो ठीक है गन्ने बहुत सारी डलते है juice थोड़ा साथ है similarly होता क्या है आपका कोई भी online business हो आप अपने website पे कुछ लोग भेजोगे हाना suppose थो आप 1000 लोग भेजो इन 1000 लोगों में से कुछ क्या बन के आएंगे आपके customer तो यह एक funnel है similar to जो गन्ना मैंने आपको बताया था यहां से गन्ने डले end में juice निकला गंदगी बाहर simple यहां पे कुछ लोग डले इसमें से कुछ customer निकले और बाकी बाहर अब आपको यह जो funnel है यह अपने business के लिए बनाना है अगर आप अच्छा funnel नहीं बना पाऊगे तो आप कैसी भी facebook ad बनाओ उससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला आप loss making रहोगे ठीक है तो आपको यह funnel सही से structure करना क्या है बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है ठीक है तो अब हम देखते हैं कि कैसे आप funnel structure कर सकते हो अपने business के लिए और कितने type के funnel है जो कि आप structure कर सकते है देखो जो सबसे famous funnel है वो है lead magnet funnel अब यह lead magnet क्या होता है कि आप किसी को attract करने के लिए कोई चीज दे रहे हो free में लीड attract करने के लिए आप magnet क्या होता है आप कुछ चुमबक से attract करते हैं वैसे lead attract करने के लिए आप क्या दे रहे हो कुछ अच्छी चीज दे रहे हो ताकि आप lead को क्या कर सको attract आप आप क्या दे सकते हो, आप दे सकते हो e-book, आप दे सकते हो video series, आप ये चीजे देखे, आप दे सकते हो cheat sheet, आप ये चीजे देखे, लोगों को अपने funnel में attract कर सकते हो, ठीक है? तो अब ये lead magnet funnel exactly काम कैसे करता है तो देखो ये काम कैसे करता है आप पहले एक landing page बनाते हो step 1 ठीक है आप इस पर copy वगणने लिखते हो अब होता क्या है कोई भी आपके landing page पर आ सकता है और अपना email address देखे जो भी आपका lead magnet है उसको download कर सकता है ऐसे काम करता है lead magnet अब ये funnel आप structure कैसे करोगे तो आप suppose करो facebook यूज कर रहे हो अब यहाँ से आपने traffic कहां भेजा अपने landing page पर यहाँ से लोग लेके आएंगे आपके thank you page पर और जैसे thank you page पर आएंगे आप इसे भेजोगे email number 1 email number 1 में आप भेजोगे क्या email number 1 में आप भेजोगे आपका lead magnet जिस चीज के लिए उसने आपको अपना email दिया है यह आप भेजोगे और कुछ समय बाद आप भेजोगे email number 2 इसमें आप content भेज सकते हो या कोई offer वगरा भेज सकते हो and so on ठीक है plus आप क्या कर सकते हो जो भी आपके thank you page पे जा रहा है इसे आप दिखाओ क्या remarketing ad ठीक है जो भी आपके thank you page पे जा रहा है इसे आप remarketing ad दिखाओ ताकि और trust build हो आपका और इस user का और आप इन्हें emails के through आपर सकते हो offers पिच कर सकते हो यह तो एक simple lead magnet funnel हो गया जो कि आप बेज सकते हो, जो कि आप use कर सकते हो इसी का एक दूसरा variation हो गया which is upsell funnel ठीक है, upsell funnel में क्या होगा अभी तक क्या हो रहा था, वो lead magnet आप दे रहे थे thank you page पे आ रहा था और आप emails बेज रहे था, अब क्या होगा जैसे वो thank you page पे आएगा तो instead of a normal thank you page आप इसे अपना क्या दोगे कोई छोटा सा product सस्ता सा, छोटा सा product दोगे thank you page पे offer दोगे, जैसे वो thank you page पे आया आप एक video बनातो के, hey thank you so much for downloading the e-book I have a special offer for you if you need this special offer, please watch the below video, या please click the below button to check that offer और आप अपना कोई small छोटा सा product इस बंदे को बेज सकते हो तो एक ये तो बहुत ही famous funnel है जो कि आप use कर सकते हो, lead magnet funnel और दूसरा upsell funnel एक और funnel है, जो कि आजकल बहुत ही famous हो रखा है दो funnel है basically, जो कि बहुत famous हो रखा है, एक तीसरा funnel है, free book funnel ठीक है, free book funnel में क्या होता है, आप add बनाते हो और लोग landing page पे जाते है और landing page पे आप offer क्या कर रहे होते है free book, ये normal ebook नहीं होती, ये होती है physical book ये होती है physical book, इने करना क्या होता है? अपना नाम देना होता है address देना होता है और then आप क्या करते हो, इनको physical book, इनके घर बेजते हो, ये book होती है free, आप इनसे क्या लेते हो, just shipping, ठीक है, देखो, ये जो है, ये most of the times होता है loss making, but ये लोग करते क्यों है, क्यों, क्योंकि जो आप emails acquire करोगे, या जो आप users यहां से acquire करोगे, उनकी lifetime value अच्छी होती है, और आप उन्हें future में product बेच सकते हो, आप उन्हें future में product बेच सकते हो, ठीक है, तो ये बहुत ही famous हो रख्या आजकल free book funnel, और एक चौथा funnel है, again, आजकल बहुत ही जादा demand में हो, वो है webinar funnel, और इसमें भी वही चीज है, जैसे ही वो opt-in कर लेगा, आप उसे multiple emails भेजोगे, अपने offer pitch करने के लिए, या content देने के लिए, और ultimately offer pitch करने के लिए, प्लस आप इसे साथ में remarketing ads run करोगे, अपने और offers देने के लिए, चौथा funnel है, जो आदे घंटे, पचास मिनट, एड़ घंटे की, एक video series तो नहीं कह सकते, एक आप कह सकते हो, tutorial होता है, basically, तो आप इसमें क्या करते हो, आप add run करते हो, लोग landing page पे जाते हो, अब देखो, webinar funnel काम के से लिए, suppose करो, मैं एक webinar बनाता हूँ, कि मैं क्या बनाता हूँ, पेसे लिए एक video बनाता हूँ, 40 minute की, I can name it as a webinar, और मैं कहता हूँ, यह 40 minute का webinar है, जिसमें आप यह सीखोगे, कि कैसे आप अपनी agency grow कर सकते हो, और यह अगर आपको सीखना है, तो आप अपना email address इस landing page में दो, अब लोग आएंगे, और जिन्हें यह webinar देखना है, वो अपना email address मां जैसे email address देंगे, वो webinar देखेंगे, again webinar में क्या करूँगा मैं, यह तो उनको समझाओंगा ही, कि agency कैसे grow कर सकते हैं, plus webinar में मैं अपनी कोई service उन्हें बेचूँगा, right, मैं अपनी service बेचूँगा, जो भी agency से related होगी, और होगा क्या, कुछ लोग उसे खरीदेंगे, कुछ ल लोग उसे नहीं खरीदेंगे, मैं उन्हें further future में emails और remarketing के through अपना product दुबारा बेचूँगा, ठीक है जी, तो यह है webinar funnel, जो कि आज कल बहुत चल रहा है, अब देखो, यह जो भी आपनी चारों funnel पढ़े, ना देखे, इन चारों में एक बहुत ही ज़ादा जरूरी चीज जरूरी चीज क्या है, वो जरूरी चीज है, backend product, backend product, मैं आप stress नहीं कर सकता है, कितना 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 जरूरी है, backend product क्या है, कि suppose करो, मैंने किसी को free ebook दी, और उसने मेरे को email दिया, अगर मेरे पास, इस ebook के अलावा, कोई और product नहीं है, जो मैं उसे बेच सकता हूँ, तो मैं हमेशा क्या रहूँगा, loss making, अब suppose करो, उसने ebook खरीदी, अब मेरे पास, क्या-क्या product है, तो suppose करो, मेरे पास एक है course, मेरे पास है एक agency की service, और मेरे पास है एक company growth, या company incorporation की service, for example, मेरे पास है तीन services है, मेरे पास है mastermind, यह अलग-अलग services हैं, जो मैं offer कर सकता हूँ, जैसे ही उसने मेरी ebook डाउनलोड की, अब suppose करो, किसी ने मेरी ebook डाउनलोड की, और मेरे पास just एक service है, एक offer है which is course, मतलब मेरे पास बस एक backend product है, तो मेरे लिए बहुत दिक्कत है, अगर मेरे पास multiple backend products हैं, तो मैं इस user को कोई ना कोई product इसमें से बेच सकता हूँ, तो make sure कि आपकी पास multiple backend products हैं, अगर आपके पास multiple backend products नहीं हैं, तो आप backend products पहले develop करो, फिर जाके अपनी marketing run करो, अभी लोग marketing क्या run करते हैं, वो सीधे facebook पे आते हैं और add बना देते हैं, उनके पास ना कोई backend product हैं नया कुछ है, वो सीधे add चला देते हैं, add चला देने से आपको success नहीं मिलने वाली, add चल famous हैं, जो कि आप use कर सकते हो, बाकी funnels के बड़े सारी variation है, आप इन्हें चाहों तो अपने हिसाब से tweak कर सकते हो, अभी एक और funnel है, जो कि आप use कर सकते हो, इन that is membership funnel, एक और funnel है जो कि आप use कर सकते हो, इन that is, जो SaaS companies उस करती है, SaaS funnel, तो ये दोनों भी मैं आपको समझा देता ह membership funnel में क्या होता है, आप add run करते हो, और लोगों को आप अपने website की free membership देते हो, for example, suppose करो, मैं digital marketing की एक membership website start करता हूँ, जिसमें मैं बोलता हूँ, इसमें weekly मैं आपको content दिया करूँगा, अगर आपको content चाहिए, तो आओ, और मेरी membership site का free में member बन, वो जैसे member बनेंगे, वो content द membership site का भी offer दूँगा, ठीक है, तो वो होता है आपका membership funnel, बहुत यह simple, easily आप use कर सकते हो, sales companies जो है, वो देखो क्या करते है, जो उनका freemium funnel होता है, freemium offer होता है ना, उनका, वो कुछ दिन आपको अपना product free में use करने के लिए देती है, then आपको payment करनी होती है, right, तो वो sales companies का funnel ह and that is, पहले वो free में offer करें, then वो आपसे पैसे लेती है, हाना, तो variations आप बड़े सारे निकाल सकते हो funnel के, just आप करो क्या, एक बार आप आप सोचो, अपने business के बारे में सोचो, कि आपका business क्या है, और कैसे आप उसके लिए funnel design कर सकते हो, क्या आपको लगता है कि भाया, अगर मैं ये करू, तो मेरे लिए best रहेगा, कैसे आप prospect attract कर सकते हो, और कैसे आप उन्हें users में convert कर सकते हो, ठीक है, तो ये आज आपको exercise करनी है, you can take it as a homework, और then आप वो जो भी decide करो, उसे आप मुझे इसी email पे reply करो, या जा के आप group में drop करो, ठीक है जी, thank you so much for watching.